इससे पहले कि हम इंडिया का सवाल की और आगे बढ़े इस वक्त की बड़ी खबर राजस्तान से राजस्तान से बड़ी खबर भिलवाडा में साप्रदाई तनाव बरकरार युवक की अत्या के विरोध में बाजार बंद भिलवाडा में 24 घंटे के लिए बंद किया गया इंटरनेट चप्पे चप्पे पर तैनात किया गया पुलिस बल स्पी आदर्ष सिद्धू कलेक्टर आशीश मोधी ने समाला मोर्चा आपसी रंजिश के चलते चाकुगोद युवक की की हत्या एक डिटेन दू की तलाश में टीम गटते इस वक्त की बड़ी खबर इस वक्त की बड़ी खबर राजस्तान से संप्रदाइक तनाव बरकरार है कलेक्टर स्पी समेंथ अब आगे विचे वाया दे आज़ते हैं साथ में अथे बजार सो बजार काम से तो में अब मेरा भाई को इच्छा नियों दी शिकर निगी तो मैंने का मैं शिकर पीले तो आगे जलते हैं तो आगे जाते हैं इसको ब्रह्माइट से पोस्ते ही फोन आए कि जल्ली आ मैं यहां इब्राहिम टोनी और यद्नान और मुनाफ ख़ड़े वे जल्ली आए मैं को माननी देवे इनका पाई पर रूई चक्कु पुत्र हैं तो मैंने का रूग एक मिटाया तो मैं गया जितन इसको ब्रह्माद ख़ड़े और मुनाफ और दोनों में पर खिराने की दुकान पर लिख जैक हो गई थी पर देशक करना आप तो सामने से करक्रभ हुआ हैं यह मैं सामने हुआ ज़्यादा थे खुल वह आदमी तो ज्यादा थैं मैं लोग आट नू आदमी थैं आपर जहन है इसलिए बवाल है तो मैं लेकर आया हूँ इंडिया का सवाल है नमस्कार मैं हूँ मनीश वस्ती हाजिर हूँ आपका अपना पसंदीदा डिवेट चो इंडिया का सवाल लेकर राजस्तान सामपरदा एक हिंसा की आग में जल रहा है धधक रहा है भिलवारा में युवक् में नाराजगी है मिनितक से शो का पुस्मार्टम अभी नहीं हुआ है इस बीच युवक की हत्या पर सियासत गर्माई है लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि राजस्थान में शहर शहर हिंसा क्यों भड़क रही है आखिर इसके लिए कौन है जिम्मेदार क्या राजस्थान म से बात करें उससे पहले आप देखिए इंडिया के सवाल के प्रोडूसर भानुक प्रकाश की इंडिया का सवाल की ये रिपॉर्ट भीलवाड़ा में जबरदस्थ हिंसा राजस्थान में हिंसा की आग शहर शहर हिंसा नौन स्टॉप राजस्थान में हिंसा संयोग या प्रयोग क्या ये राज्य सरकार की असफलता है क्या वाज्य स्टॉप राजस्थान की भीलवाड़ा में की वक्की हत्या से माहौल गर्मा गया दरहसर यहाँ पर मंगलवार की रात एक 22 साल की वक्की चाकू मारकर हत्या कर दी गई आरूप ये है कि कथित तोर पर दूसरे समुदाय की लोगों ने आदर्श्था पढ़िया की चान ले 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 पैसो को लेकर विवाज शुरू हुआ हत्या तक पहुँच गया जिसके बार भीलवाड़ा में तनाओ का महौल है लोगों में इस घटना को लेकर बेहत नाराज़ की है मृतक आदर्श्था पढ़िया के भाई के मुदाबिक दूसरे समुदाय की लोगों ने बेरहमी से उसके भाई की हत्या कर दी पोलिस ने इस मामले में तीन लोगों को गिरफदार किया जिसमें दो नबाली है कि कि में अगर यागर भी ची अगर बढ़ा जाता है कि सात्मीर पजार से बजार गांसे तो मैं रभी को इत्षा है ने जिजार की कि अबाला चाहर तो में ग्याव इतने तो इसके फेरों पर मारा तुम मुनाफ और इब्राहीम और अजनार नंभ रहा था। प्ट वह है और तोनीने मेरा सामने यूँ कहीं मैं भाई के चक्टू डाल दिया था। आदर्श की हत्यागे बाद भिलवाड़ा शहर के पाजू थाना शेक्त्रों में ह्टीएफ और रसी के जबान तैनात कर दिये गया इस पीज विश्रो हिंदू परिशर बीजेपी और हिंदू चंग जागरण मंच ने भिलवाड़ा बंद का एलान किया वैद परिशासन ने महाल को देखते हुए इंटरनेट की सेवाओं को चौबिस हट्टू के लिए बंद कर दिया बिलवाड़ा के अंदर लगातार संप्रदाई गटना हो रही है और पुलीस परिशासन को विशंदू परिश्यद भाजबा द्वारा ग्यापन दिया गया उसमें भी बताया गया कि ये कुछ नो कुछ मुस्लिम समाज द्वारा गटना की जाएगी एक हिंदू समाज के युवाओं को चक्कु मार के मडर कर दिया गया उसका आरदस आदमी थे ये जब तक पुलीस परिशासन इन सब को घृबदार नहीं करती है जब तक बोड़ी को नहीं उठाया जाएगा और ए निश्चित कालिन तक बिलवड़ा बंद किया जाएगा राजस्थान में बढ़ते सांपरदाईक हिंसा पर सियासी महाभारत अपतेज हो गई केंद्रिय मंत्रे गजिंद्र सिंग शेखावत ने भेलवाड़ा में युवक की हत्या को लेकर सीयम अशुक गहलोत पर मेशाना साधा उन्होंने का कि कहलोत को अपनी सत्ता जाने का डर सता रहा है लिहाजा खास समुदाय के लोगों पर आरूप होने के बावजूद उन्हें बचाने में जुटे हैं कजिंद्र सिंग ने आरूप लगाया कि राजस्थान में शांती के बतले हिंसा बढ़ गई है वह हिंदू संगठन भी राजसरकार पर हम ना बुला और राजसरकार को हिंसा रूपने में नाकामियाब करार दिया और पिडिक परिवार के लिए वो आउसे की मांगी पिछले दिनों में जोतपुर में जिससरे की घचा है हुई झाल के लिए बहुत सरमना घटना है पुलीस प्रसाशण और है सरकार के लिए आंके खोलने वाली गटना है इनको हम चेता के आये थे जब हम मिलने कहते थे तो कि ये रियक्षिन में कोई गटना जरूर होगी आप साफदान रहना लेकिन प्रसाशन ने उस पर ध्यान नहीं दिया और ये गटना हो चुकी है हाल में राजस्थान में संप्रदाई खिंसा की वारदात में तेजी आई फिलवाड़ा से पहले जोदपूर में भी इद के मौकी बर जंडे लगाने को लेकर दो समुदाई भिड़ गये थे जिसके बाद 12 मई तक के लिए करफी लगा दिया गया भरतपूर में सिख और मुसलिम समुदाई के लोग शराब पीकर शादी में डीजे बजाने को लेकर मामुली का हसुनी पर आपस में उलच गया एक दूसरे पर बोदलों से हमला किया जिसमें करीब डेट दरजन लोग सखनी हो गया इसके बाद राजस्तान के करोली में हिंदु धर्म के नए साल की शुभायात्रा पर पत्राओं के बाद दूस अमुदाई में जम कर बवाल काठा गया 34 लोग खायल हुए पुलिस ने 60 आरोपियों की गिरफतारी की लेकिन मुख्य आरोपी अभी भी पुलिस की गिरफत से बाहर है मैं अलवर के राजगर में मंदर में तोड़ फूर के बाद तनाव फैल गया था एज़े में राजस्थान में शहर चेर बड़ती हिंसक बारदासिर सियासी कलियारों में आरोप कत्यारोप का दौर लगतार जारी है और इसके सेंटर में अश्रुक गहलूर्थ की सरकार विरो रपोर्ट निउज इंडिया यह सियासी प्रयोग या संयो क्योंकि आप अगर देखें तो नेताओं की जुबान ये बताती है कि प्रदेश प्रदेश में साल भर में चुना हुआने वाले इसे पर चर्चा और बहस करने के लिए हमारे साथ महमानों का पैनल है पैनल में हमारे साथ सुरेश गर्ग साहब, प्रवक्ता बीजेपी हमारे साथ हैं सीताराम अगरवाल जी, कोशाद्यक स्पीशिसी राजस्थान हमारे साथ हैं अनिल गोटवाल साहब पूरू एसपी है राजस्थान पुलिस के गोटवाल साहब आपका स्वागत है और मौमाद इमरान सोशल एक्टिविस्ट हमारे साथ हैं आप सबका चारों मेहमानों का स्वागत है सबसे पहले मैं गोठवाल साब के पास आना चाहूंगा चुकि ये मसला कानून विवस्था को लेकर है गोठवाल साथ आखिर राजस्थान में ये शहर शहर हिंसा क्या खुफिया जानकारी की कहीं कमी कोई कोता ही आपको लगता है कि इसी कारण पुलिस इस पर काबू नहीं कर पा रही दिखे ये थाई है कि और कुरोना के बाद में जो दो साल सारी गतिवीदियां चाहिए वो धर्मी को समाध्री को राजनेती को गतिवीदियों पर विराम जो लगावा था चाहिए गूमने को मसले को लेके हो जनता आप बाहर निकलके अपना प्रदर्शित करना चाहती है बताना चाहती है माहूल सौहाद पूर्ण रखना चाहती है यह जो तो हो जोहां राते हैं इस पूलिस और प्रशाशन इस पर देखते हुए कि पृतिवर्श पूलिस और प्रशाशन इन चीजों के उपर ध्यान रखते हुए जो एसामाजिक तत्व है उनको पहले से पाबंद करने की कारवाई की जाती है इनफॉर्मेशन इकटी होती है इंटेलिजेंस इकटी करते हैं कि कही माहोल कुछ ऐसामाजिक तत्रूर नहीं बिगाड़ते हैं वो एक्जीक्यूट हो रहा है या नहीं हो रहा है जो एक्जीक्यूट के उपर कमिया है या क्या है तो यह कहीं न कहीं एक एक के बाद एक जो यह देखने को आ रही है चीजें उसमें हम एक्जीक्यूट करने में हम जो धरातल के उपर इस्तिति को कंट्रोल करने में लाइन ओ पूर अगर कोई ऐसी बदमाशी है तो पहले तो शांति जो सिल जी के माध्यम से है शांति समीतियां उनको भी टाके पीड़ बैक लेना चाहिए कि ये गटना हो रही है ये त्योहार है इसके अंदर हमें क्या करना चाहिए क्या एतियांक मिलता है और ये जो भी हुआ है उसके बाद अगर कोई फिर भी इस प्रक्यार की कारवाई करे तो उस पर त्वरित और कठोर और पहले से पाबंद करने की कारवाई करनी चाहिए और उस पर एक्शन लेना चाहिए तो मैं जहां तक समझता हूँ कि इसमें निश्पक्ष और कठोर कारवाई की आशकता है कोई भी जाती कोई भी समाज कोई भी धाल किसी भी है उसको शांती बनाए रखने के लिए रिशाशन को थोड़ा सा कठोर हो सीता राम अगरवाल साहब हैं अगरवाल साहब आखिर सरकार प्रशासन और सरकार के बीच में जो समनवाए होना चाहिए ये एक पूर्व पुलिस अधिकारी कह रहे हैं वो कहीं कमी है जिसके कारण जो इंटेल इंपुट कहा जाता है वो उसकी कमजोरी है कि इस तरह की क्या संकेत दे रही है आखिर ये संयोग है या प्रयोग संयोग और प्रयोग की बात नहीं है दुरभाग्य है मैं ये कहना चाहता हूं कि ये कोई अच्छे सिम्टम नहीं है और इसको हिंदू मुसलिम या कॉमिनल जो भीलवारा में जो हुआ अभी आप ही के रिपोर्टर क मामले में जगड़ा हुआ लेकिन उसके बावजू कतल जैसा जदन्य अपराद जिस आदमी ने भी किया है चाहे वो कोई भी है उसको कानून को सजा देनी चीए निश्चित तोर पे प्रसासन की अगर जहां लापरवाई होती है सरकार प्रसासन के उपर कठोर कारवाई करत होती है तो सरकार इतनी सजग है मानिये मुख्यमंतरी जी इतने सजग है निश्चित तोर के उपर वहाँ पे उस लापरवाई को सहन किया नहीं जा सकता और मैं तो खुद सहमत हूं इस चीजों से कि अगर किसी की जयान इस बात के उपर ली जाती है इससे बड़ा जदन्य अपराज नहीं हो सकता और इसको जामा पेनाना उससे बड़ा गुना है जी अगरवाद साब आपके पास आउंगा सामपरदाइक हिंसा की बात तो आपने की प्रशासन की चूक और गलती कई बार मंदिरों के गेट गिर जाते हैं रातो रात मंदिर पर बुल्डोजर चल ज जब प्रशासन की चूक होती है तो सापरदाइक हिंसा और तनाव बढ़ता है और ऐसा राजिस्थान में देखा गया है अब हार साथ गर्ग साहब हैं गर्ग साहब बीजेपी के प्रवक्ता हैं गर्ग साहब सुरेश जी अगरवाल साहब कह रहे हैं आपने पुलिस अधिक लग रहा है कि उनकी कुर्शी खंड्रे में आप देखिए पिछले कुछ महां से राजस्तान के अंदर सांप्रताइक दंगे हो रहे हैं राम नमीपे या नव क्वास पर अगर हिंदू कोई अपना जूरूस निकालता है तो वह क्या हिंदूस्तान में हिंदू अपना जूर पुलिस वहां पर मुख दर्शेटी हुई थी आप देखे करोणी के अंदर दर्गा होता है अल्वाज राजगंड के अंदर तीन सो कराने मंदीर को नाया जाता है फिर जोड़पूर के अंदर जोड़पूर के अंदर अविस्तित आप पाजू करेंगे कि एक तरीके के पुलिस आपकी है आपको पहले आज में अभी वाड़ा के में लेका सुन्दा था इस तरह से सम्भावना हो सकती है इसके बाद भी प्रसाइट नहीं गर्ग साब मेरा एक छोटा सा सवाल है ठीक है सरकार की चूक है प्रशासन की गलती है लॉइन और का प्राबलम है लेकिन हिंसा का विरोध करने के लिए जब कारेकरता सड़क पर उतरते हैं तो इसे सियासी जामा क्यों पहनाया जाता है जैशी राम के नारों के साथ इस तर अगरवाल साब आप गरग साब को अगर सुन रहे हैं तो उनका सीधा आरोप है आपकी सरकार पर हिंदू विरोधी सरकार है गरग साब का सीधा आरोप है गरग साब कारे लगाने से हिंदू विरोधी हो गये अभी हनुमान ज अगरवाल साथ अगरवाल साथ आप अपनी बात पूरी करें गर्ग साथ आपकी बात सुनेंगे अगरवाल साथ आप अपनी बात पूरी करें अगर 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 प्रसासन के लापरवाई होती है तो प्रसासन को सजा मिलनी चीए मैं कहता हूँ कि हम कौन सा सपोर्ट कर रहे हैं हम तो एक करें हमारा दुर्भा किया है लेकिन इसको प्रियोग में नहीं लेना चीए इसको उक्साने की राज़िती नहीं करनी चीए इसको कम से कम अभी जहां पे मंदिर तोड़ने की बात कह रहे थे तो इसकी गहराई में जा है आप यह सब चीए इसको हिंदू-मुस्लिम नहीं करके और बजाए इसको राजनितिक रंग नहीं दे हमारा राजस्तान बहुत शांती प्रिये राज है यहां पे कभी ऐसा नहीं हुआ मैं कहना चाहता हूँ एक बार भैनु सिंग जी मुख्यमन थे अनन्च चतुरुजशी के ओपर भी हुआ था कई बार ऐसी चीजें हुई लेकिन हमारे आप भाहिचारे में जैसे कहा सीयल जी की मिटिंग होनी चीए हमारे यहां पे जो भी हिंदू हो या मुसलमान हो या सिक चीए निच्चित तोर के ओपर अगर कोई ऐसामाजिक तत्रों काम करता है तो उसको सजा मिलनी चीए हम उसके पक्ष में हम यह नहीं कहते कि बाई किसी ऐसामाजिक तत्रों के साथ दिया लेकिन मानलता के साथ खड़ा होना चीए चाहा है वो कोई भी हूँ जी गर्ग साब गर्ग साब सियासत ना करें आपके पास आऊंगा गर्ग साब सरकार है कहेगी सियासत होती रहेगी हमारे साथ सामाजिक कारेकरता मौहमद इमरान है जनाब इमरान साब आखिर ये क्या हो रहा है राजस्थान में एक महिने से लगातार राजस्थान शेहर शेहर तैटीस जि देखिए मरीजे, सबसे पहले मैं यह कहना चाहूँगा कि कोई भी आंतकवादी हो या आराजासित हो जो शान की करता है परदेश की आदेश की तो वो किसी जाती या धर्म का वो, किसे कोई फरक नहीं पड़ता जो मुझरिम है, वो मुझरिम ही कहलाएगा पहले बात में गरता प्री कहना चाहूँआ कि जे शेयराम के नारे हिंदुस्तान में लगेंगे तो अल्ला हुआ अक्पर के भी नारे लगेंगे हम पागिस्तान क्यों जाएंगे हिंदुस्तान इतना ही हमारा है जितना आपका है चाहे मुसल्मान संगठन हो चाहे हिंदू संगठन हो जो भी हो जो भी गलत चीज़ों के उपर काम कर रहे हैं उनको सजा मिलने चाहिए क्योंकि ये देश सम्विधान से चलता है ना कि लोगों की भावनाओं से सम्विधान सवफ्री है सम्विधान को माने तानून अपने क्या है आज चाहे मगबूल खाम हरें या मैं सोरी कहुँआ कि चाहे वो अनिल जी हो चाहे कोई भी किसी भी नाम से जाना जाए लेकिन अगर ये कहा जाए कि साथ हम हिंदू संगठन सिर्फ मुसल्मानों के अलग और हिंदू संगठन वालों का इसाथ देंगे तो ये घलत है आजादी की बात करें मुलाना अभुलकलाम आजाद या जेश की जितने भी बीर जवान इलाल बादु शास्थी इमास्पा गाली इन सब के भी दर्म और जातिया लग लगते लेकिन ये लोग एकटा होके एक साथ लड़े हैं और इन्होंने दादीत रही है अगर ऐसे पूछे का एक दिन क्या हम कहां जा रहे हैं हमारे क्यों हम बात नहीं करते कि हम आगे जाएं हम हमारे युवाओं को इनको पता है इसकी नॉलेज में है कि हिंदुस्तान के अंदर जो युवाओं है इस वक्त सबसे ज्यादा है क्या ये उनका इुटिलाइज नहीं कर सकते नेगेटिव चीज़ करणा की पॉजिटिव ने क्या हम आगे नहीं बढ़ सकते बाते करते हैं ये सिर्फ जोड़ तोड़ की पहलो का का जो कार्ण हुआ था रहाईस्तान के अंदर क्या उनको भी मुसल्मान है ने मारा था लेकिन ये बात करना गलत है मुसल्मान और हिंद करें जो आप इस मंच पर बैट कर कह रहे हैं मुझे ऐसा लगता है सामाजिक ताने बाने को अगर एक बहुत बैतर तरीके से गंगा जमनी तहजीब को इज़त देनी है तो आप जैसे सामाजिक कारकरताओं को भीड में जाकर उपद्रवी तत्वों को ये सिखाना होगा बत कि ये जो पुलिस है ये निकमी है काम नहीं कर रही है तीखिए राजस्तान पुलिस में पूरे 40 वर्स बिताए हैं राजस्तान पुलिस ऐसी नहीं है कि जिसके कोई कारवाई करने में सक्षम नहीं है बहुत अच्छी पुलिस है बड़े-बड़े हिमानदार और कर्मट कभी कभी होता क्या है के प्रशाशन उस समय ये देखता है कि फला अधर्म का एक कोई आयो जन है महोत्साव है पर वो है तो उसको शांदार तरीके से ये नहीं है कि उस प्रु को निकालने नहीं देने के लिए तो पुलिस बनी नहीं है और दोनों में समंजे से बिठा के और को शांदा तरीके से सभी अपनाएं ये प्रिशाशन का और पुलिस का दाइद में के हर पर्व को हर उत्सव को लुबबाग मनाएं इसके लिए हम यहां पुलिस के अंदर बैठे हैं लेकिन होता क्या है कि आइडेंटिफाई नहीं होता है कभी-कभी माहूल ऐसा है सरकार कु आने वाले इलेक्शन को लेके तो उसके अंदर आइडेंटिफाई करें इस प्रकार के अगर इलेक्शन को या और किसी गतिविदी को लेके कोई ज्यादा एक्टिव हो गये हैं उनका आइडेंटिफिकेशन करके उनको पाबंद कराएं मैं यह दिखे रहा हूं कि सभी इस प्रकार की कही ना कही इच्छा शक्ति अगर काम करती है वहाँ पुलिस अपने लगभग चार दशक तक राजस्थान पुलिस की और समाज की राजस्थान के आपके प्रदेश में सेवा किये जहां तक इन दिनों पुलिस का जो नजारा देखने मिल रहा है अलग-लग प खाकी पर अपना हुक्म चलाती है और इसलिए खाकी उसकी हुक्म की तामील भी करती है ये ऐसा दिखाई दे रहा है गोठवाल साब अलग-अलग प्रदेशों में जहां जिसकी सरकार है खाकी भी सलाम इसलिए ठोकती है क्योंकि अफसरों को अच्छी जगह मनमाफिक पोस्ट चाहिए जिया गोठवाल साब आप आए मेरे लिए वक्त है एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के उस पार इंडिया का सवाल लगातार जारी है आखिर राजस्थान में शहर शहर क्यों है तनाओ कहीं मुल्क में चुनाओ तो नहीं ब्रिक के बाद इंडिया का सवाल में आपका एक बार फिर स्वागत है राजस्थान में क्यों तनाओ है कहीं प्रदेश में चुनाओ तो नहीं है जी हां हमारे साथ चर्चा और बहस करने के लिए मेहमानों का पैनल है पैनल में हमारे साथ संतोष गर्ग साहब बीजेपी के प्रवक्ता हमारे साथ अगरवाल साहब सीता राम अगरवाल जो की कॉंग्रेस के PCC के कोशचा ध्यक्ष हैं और सोशल एक्टिविस्ट जनाब हमारे साथ हैं आप तीनों का ब्रेक के बाद फिर एक बार स्वागत है जी हां गर्ग साथ गर्ग साहब और अगरवाल साहब मैं चाहूंगा कि आज इंडिया का सवाल में आप दर्शकों को ये साफ करें कि प्रदेश में जो भी चल रहा है इसके पीछे सियासत नहीं ये मह श्वास पुक्ता हो जाएगा कि ये वाकई हमारे खैरकवा हैं आखिर गर्ग साब जिस तरह से बात एक के बाद एक सामने आ रही है और छे जिलों का उलेक मैंने किया आपने भी इसकी बात कही आखिर ये सामप्रदाइक तनाव क्यों बढ़ रहा है क्यों लगतार इसमें वाइस साथ पहुत करनारी कर रहे हैं किता रामी बोल रहें किताब हम पर एक सजया देगे अरे बएधिव क्यों गायब है उनको जिरत्ताव क्यों किया जाता है आज करोली के दर मुख के आरूपी जो मस्तूं धान है उसको फूर निकीकर अगर कि करता है मुझे बताई की एक मेले मनीग नहीं नहीं कुछ नहीं उसको घ्रता किये जाना साथ आज जिद्व्या मारे मदेना दीन के उपर आरोफ लगाती है किसाब इनके मंतिका बेटा है और रेट केंदर आरोफित है कि यहां पर तुष्टी करण की राजनिती हो रही है और इसके संग्रक्चन में हम दोले हैं यहां पर दंगे प्रसाद हो रहे हैं जोट फूर के अंदर इसना वड़ा दंगा हुआ है राज को ग्यारा बजे दंगा हुआ तो क्या पुलिस होती रही थी क्या सुबह धाये में सब्सक्राइब कर देखिए आप देखिए आए दिन इंटरनेट बंद हो जाता है इनकी क्या पुलिस इंटरनेट बंद हो जाता है गर इस तरह से तुष्टिकरण चलेगा तो इस तरह का तर थनाव लगातार बढ़ता रहेगा और एक जगे नहीं पूरे प्रदेश में ये प्हल सकता है चिंगारी लग चुकी है आग सुलग रही है धदक रही है ऐसे में अगरवाल साब अगर पक्षपात पूर्ड कारवाई होगी तो ये हिंसा और भड़केगी तो ये निश्ची तोर पे जैसे जैसे इलक्षन नज़्दी काते जा रहे हैं जैसे जैसे इन सब चीजों का प्रियोग होता जा रहा है तो ये आज पहले बार इस टाइब की गटना नहीं हुई और उल्ली राजस्तान एक ऐसा राज्य नहीं है ताँ पे ऐसी गटना होती है या सरकार ने उनको सरहनिय कहा हो या सरकार ने उसके ओपर कारवाई नहीं कियो या सरकार की ये मंच्चा हो ऐसा नहीं है अभी मैं एक बात कहना चारता हूं कि ये एक जुर्भागे पूरवग है कि ऐसा कार्य होना जदने अपराद की स्रेणी में आता है धरम और जाती प्रशावादी की ना तो कोई जात होती है ना कोई धरम होती है। नहीं मिली जोदपुर के अंदर काम नहीं किया प्रसासने नहीं तो फिर क्या इन लोगों ने ठीक करने के लिए गये थे वहां पर रईस सरकार फेल नहीं है फेल अपोजीशन है जो जहां पर बहुत इजी तरीके में जाक्टे हिंडू मुस्लिम का नाम दे करके और वहां पर यह शांती का माहूल बनाया जा रहा है यह अच्छी चीजे नहीं है आज हमें शांती समिती का साथ लेना चीए हमें वहां के प्रबुद आदमें का साथ लेना चीए हमें वहां के धरम गुरूं का साथ लेना चीए पर मैं तो यह करता हूँ हमें पॉलिटिकल पार्टियों का विसाथ लेना चीए और साथ लेकर के और वहाँ पे चीज आदमी ने भी एक अगतना की ए जै वो भीलवारा है जै वो जोदपुर है जै वो करोली है जै वो अलवर है आप उसकी गहराई में जाना चीए और निश्चित तोर के उपर दोस्टी को सजा देने के अंदर विप बढ़ा दिया जाए कभी भी बढ़ावा नहीं दिया सकता और राजस्तान एक चांती प्रिये प्रदेश है इसको चांती प्रिये बना रहने दें कि इलक्सन की राजिति को दूर अगरवाल साब कह रहे हैं कि विपक्ष जो पीस कमिटी होती है उसमें विपक्ष मी शामिलो और उसके साथ साथ सियासत के लोगों की बड़ी जिम्मेदारी है और खासकर विपक्ष की वो आपकी तरफ उंगले उठा रहे हैं गर्ग साथ कि चुनाओ है इसलिए ये तनाओ है अबर्टी जी पीताराम अग्रवाल जी को ये समझ में नहीं आ रहा आप अब देखीए कि ऑल रहे हैं वह उपर सुपर आप अभी आपने बताया है कि वह आप पूल रहा है कि सब्ट एक दिन पहले मैंने जाके अपर रहस्ती को बताया है कि सब यहां पर सामस्ताइब दंगे होने की संभावना है आप प्रसाशन को चेता है क्यों फिर दूसरे दिन जगड़े हैं सामस्ताइब दंगा होगा है जब एक बार पेले बता दिया गया है इसके बावजुत्री जोट पूर के अंदर राज को ज्यारा सारे कहरा वजिस तक क्या गवक्ता का उता है आए हमारे डेश के प्रजार जो मंत्री है तो यह को यह की बेवफ्ता है जब यहां पर इस तरह की राजनिती की जाती तो इससे पता लगता है कि यह कर रहे हैं यहां पर राजस्ता में प्राइजित हो रहे हैं वें प्राइज प्राइज भलतां प्राइज अंओय इसके व्याज में पर रोखिए हैं तो प्रोक्रियों नहीं रूख रहे हिंसा भी नहीं थब रही पहले आग बिर्का देते हैं और उसके बाद कहते हैं हमको बुलाइए बुलाने की नौबत तो देओ कम से कम ऐसा मत कीजिए प्लीज ऐसा मत कीजिए कोई तुर्ष्टिकरन नहीं है अभी भीलवाडा के MLA ने कहा और ये भीलवाडा का किसा ही मैं बताता हूँ क्या ये सामप धार्मिक प्रियोजन नहीं था क्या पर और कोई चीज नहीं थी क्या कोई मंदिर नहीं था क्या कोई बस्जिद नहीं था और उसको दे रहे हैं क्या ये हिंदो मुस्लिम को मिनल राइट हो गए अरे थोड़ा तो सोचो कम से कम कि किसी का लेंदेन का मेत्र है जगड़ा हो जो दोसी है उसको सजा दिलो इसको राजनितिक रंग या हिंदो मुस्लिम रंग जो दे रहे हो अगर उस एमले साब ने कहा है तो क्या इस गटना को हिंदो मुस्लिम जोड़ के देखा जाना थी है ये पहले मीडिया सो से पहले मीडिया को ये तैकिकात करना थी है क्या ये या ये लेंदेन का मेटर है या ये हिंदू-मुस्लिम पॉमिनल राइस से पहले इस चीज़ को हम लिश्टाक्स्ता से जात करें हम अपने आखों से लेखें आज भीरवारा की मुट्रे की बाद कराओं यहां पर जोद्पुर्के उदर हुआ जोद्पुंकर मैं मालता हूं कि हिंदू-मुस्लिम क्रमिनल राइस से और वहां पर गिरभदार वोगों कम्यूटि के आदमें होए हिंदू भी एरस्ट हुए बुसलमान भी एरस्ट हुए तो बदमासिक करेगा है वो हिंदू ऐसे है कि पोई जात भी एर्च भी भारा में ऑस्टेश हो है क्या यह किंशी मंदिर का मामला है क्या यह हिंदू-मुस्लिम करने पे लगे हो भाज जोर के विंपी करते हैं कि मुद्दे सही उठाओ अगर मुद्दे सही उठेंगे तो उनके उपर उसका उसामादान भी होगा हमारे साथ एक और सामाजिक कारिकरता बवीता शर्मा जी बी जोड़ गई हैं मौँध इम्रान साथ सामाजिक कारिकरता हमारे साथ बने हुए हैं बवीता जी आखिर राजस्थान में हिंसा क्यों नहीं रुक रही भी मिजिए राजिश्थान में हिंसा का ऐसा है कहीं तो परसासन की चूख है और परसासन की चूख होनी की वेशे से यह सब हो रहा है इसको राजनिती रंग ना देके इस पे कड़ी से कड़ी कारवाई की जाए अपराद रोके जाएगे इसको हिंदु और मुस्लिम भी ना कि जाए और इसको तुरंट इस पे कारवाई करके अगर अपराधियों को पकड़ के उन पे सक्त कारवाई की जाएगी तो अपराधों पे लगाम लगाई जा सकती है तो ये कौन है जो लगाम नहीं लगाना चाहता बविता जी कौन है जो लगाम नहीं लगाना चाहता ये सरकार का ही है इस भुला सामने दिख रहा है सारा सरकार का ही है अगर सांग का चाहे तो क्या नहीं कर सकती ये तो सभी stared को पता है कि सरकार चाहे तो दो मिनिट में अपराधी को पकड़ के उसको सजा दे सकतीर है और अभी भी कहतेliers कितनी संख्या के अंदर पुलिस बैल तैनात कर दिया गया है तो क्यों नहीं पुलिस अलर्ट करके सरकार फटाफट से सांति कायन की जाए हिंदू-मुस्लिम करके इतना रंग भड़काया जा रहा है पहलाया जा रहा कभी को कोई कह रहा है कि यह राजनी तियोरी तुष्टी से उसको अपरादियों को पकड़के और सांति कायम करने चाहिए उनको सजा देनी चाहिए आगे ऐसे तक लाम हो बबिता जी समाज में शांती के लिए आप जैसे सामा जी कारकरताओं की बड़ी भूमी का रहती है मुझे यह बताईए कि आप लोग की तरफ से किस तरह की प आजिक कारकरता समात से जुड़े लोग के आखिर शांती बनी रहे मानीज जी रेकिये जैपूर है वो दूर दूर से लोग देश वी देश से लोग भूमने आते हैं और इस तरह की जो घटनाएं होती है यह जो मैसेज आता है यह बहुत ही खराब मैसेज है अपरादीक ऐस भारत के दूसरे राज्यों में अदूर तेसों में इसकी खराब हो रही है कहीं न कहीं और इस वज़े से परियेटकों पे भी सब चीजों पर ही इस पे अथर आएगा तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए तुरण तवरित कारवाई करनी चाहिए इमरान साब मौम क्यों कि ये बहस ये बहस आखिर राजस्तान में कौन है जो चिंगारी को आग का बड़ा सरूप दे रहा है जिया विश्लेशक कहते हैं कि ये सब सियासत है क्योंकि प्रदेश में चुनाव आने वाले हैं गर्ग साब आखिर ये सियासत अगर रुकेगी तो जिस तरह से सब्सक्राइब करने लेकिन नहीं आते हैं तो ये राजस्तान सब्सक्राइब कि अगर राजस्ताम को कंट्रोल नहीं करता रहे तो ये कहिं कहते हैं उनकी कुर्सी खत्रे में होने की वज़े से यहां से दंगे पर काया जाए जिससे की केमिन में जो इनके वेता हां का है तो समझ ने पाए तो कि इनकी जो प्रतिव दूपर चल रही है ना ना जश्चिन कि अगरवाल साथ तेरा तारीक को आपकी पार्टी के आला नेता आला नेता आपके प्रदेश पहुँच रहे चिंतन शिविर होगा चिंतन शिविर के पहरे राज की ऐसी इस्तिति कि राज के अलग-अलग जिले लगबग पास से छे जिलों में साप्रदाई खिंसा और तनाव है चिंतन का विशे है अगरवाल साथ आप अपने वसंद्रा राज इंदिया जी की तरफ देखें सथी स्पोनिया जी की तरफ देखें आपके यहां पर कितने चुकड़े हो रहे हैं वो देखें खुद के पैरों में यहां पे खुद के आग जलती हुई वो नहीं दिख रही है आज आप से बात हो रहे ही सांपरदाई जंगों की सरकार को निकम में बता रहे हो सरकार की सारी चीजें अरे भारत के अंदर सिर्फ राजस्तान और फटीज़गर में दो में दो कांगरिश की सरकार है आप क्या मूबली भोड़ रहे हो आज यह हालत करती पूरे देश की तो आलत करती मुस्लिम करके अब देश को रतोरा सिर्फ राजस्तान और फटीज़गर में दो करती है आज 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 आपको जपी कुछ दिखता है आपको यह कॉमिनल जाइट करते हैं आपको अली चंता की में भूतो आप बच्चा को रख्या पर गया आज रुप्या इतना निक्रित कर करते हैं आज रुप्या सला कल कोमा में चला गया उसका तो आपको ज्यान नहीं है किसी का ज्यान नहीं है आज महंगाई आसमान में चली गी कैस सलंडर पे कल पतास रुपा बढ़ा दिये परसों कॉमर्शिल पे एक तो एक रुपा बढ़ा दिये थे उसकी कोई सलंडर नहीं है अगर एक जीरवाड़ा में कुछ होता है तो पूरे भारत अंदर कांगे किसी का जीर, जान चाल पारा दिया करना चाहता है, ना आप करना चाहता है… अस्ती अच्छी की आनए के लिए यह वाद अखाना है कूरु तो नहीं है, इस बहुत थक चुका है, अश्त बहुत थक चुका है अगरवाल साब बीजेपी के राष्ट्री अध्यक जेपी नडड़ा ने कहा है उनका कहना है कि जब रूम जल रहा था नीरो बंसी बजा रहा था गैलो चाप पर निशाना है कोई बंसी ने बजा रहे थे ना तो बंसी बजाने का शोक है ना बंसी बजाना आता है गैलो साब को गैलो साब जितने सबेदन सील मुक्यमंत्री है आज बारत के लिए जो बजट गैलो साब ने जिया है जो बजट गैलो साब ने जिया है प्रश्व और दुब और यहां तक आद्मियों की नहीं पिर्प मेडिया है तो शिरब और शिरब सो गलोट ने और ये गोवग तोने का दावा करते हैं कल नो मेने का अनुदान किसने दिया है। वह भी घैलो साथ ने दिया है। हैं और आपको तो तो आपके पास इलाज या कोई रमीडी नहीं है इसलिए ये मसला भरकता जा रहा है कर दिए कर दिए कि अंदर यह हाला से हैं कि किसी की होस्पिटिल के अंदर चले जाई है चिरंजी भी योजना लागों नहीं है लागों नहीं है तो यह तो इनकी रहातल से इन्होंने करदा माप करने की बात किती इनके नेता आया दे किसी कंदर करदा माप करतेंगे किसानों की जमी में पुर्की हो रही है लेकिन इन्होंने कर्दा माप नहीं किया किसानों का यह जो बोल रहे हैं कि आप देखिए कि जो पी योड़ में रहे हैं दवायों के अंदर यह के रहे हैं मार्केट से खरीजनी पड़ती है होस्पिटिल में नहीं है इन्होंने चाहिए आप देखिए पंद्रा-पंद्रा-दीन-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश-वीश- के मुख्यमंत्री एक जादूगर है अबरा का डबरा जादू की एक भाशा में कहते हैं कि जादू की छड़ी घुमाओ जिसे अंग्रेजी में कहते हैं मैजिक वैंड मैजिक वैंड से काम होता दिखाई नहीं दे रहा जिया क्योंकि काम धरातल पर यहने जमीन पर करना होगा बविता जी एक छोटा सा सवाल छोटा जवाब आप जैसे सामा जी कार्यकरताओं की बड़ी भूमी का आ जाती है जब सियासत इतनी गर्माई हूँ देखे वनीश जी एक तरफ तो गर्ग साब बोल रहे हैं कि आप उसकी तरफ जा रहे हो जब आप एक घर की तरह होता है राजनिती एक घर की तरह देखी जाती है आपका परदेश को देखिए आप महिला यहां सुरक्षित नहीं है यहां पर आए दिन दंगे भढ़क रहे हैं अप क्या करक्या रहे हो जब आप कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे हो कुछ भी तो आप करक्या रहे हो आपको इसके उपर तुरोंत संगया लेना चाहिए कर क्या रहे हो बविता जी मेरे लिए इंडिया का सवाल खत्म करने का वक्त है लेकिन जाते जाते हमारे साथ गर्क साहब हमारे साथ सीता राम अगरवाल साहब बविता शर्मा जी इंडिया का सवाल कारेकरम में आप लोग आए इमिरान साहब आप भी आए लेकिन अब मेरे ल उमीद करते हैं कि सियासत वाले सामप्रदाइक तपिश ना करमाएं इंडिया का सवाल में आज के लिए बस इतना ही वक्त है एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के उस पार खबरों के पिटारे को लेकर आ रही हैं मेरी सहयोगी अंशिका पाठक थोड़े से इंतजार के बाद